नमस्कार दोस्तो आज की इस वीडियो में आप देख सकते हैं ये क्रिचार्जवल एमोर्जेंसी लाइट मेरे पैस में रिपेर होने के लिए आया है ये DPLED लाइट कमपानी का है और इसके बारे में सब कुछ डिटल में यहाँ पर लिखा हुआ है आप लोग देख सकते हैं ये light बिल्कुल भी नहीं जलता है अभी मैंने इसका switch को on करके दिखा देता हूँ रहा है और इसको charging करके देखते हैं ये चार्ज हो रहा है याँ नहीं हो रहा है और यहां पर 5V DC सप्ले का पिन को लगाने से भी यह हमारा चार्ज होता है सबसे पहले यहां पर 220V AC सप्ले का कॉर्ड मैंने लगा देता हूँ यह देखिए इसका जो चार्जिंग का LED है यह जल रहा है तो इसका मतलब यह टॉर्च चार्ज हो रहा है और यह LED आपको blinking करता हुआ नजर आ रहा हुगा असल में यह blinking नहीं कर रहा है यह जो mobile का camera है इसमें आपको blinking करता हुआ दिखाई दे रहा है लेकिन यह चार्ज सही से हो रहा है तो चलिए इसमें क्या दिक्कत है इसको खोलने के बाद ही पता चलेगा देखे इसको खोलने के लिए यहां पर दो स्कूल होता है और यहां पर उपर में इसको इस प्रकार से करने के बाद यह देखे यहां पर दो स्कूल होता है तो यह चारो स्कूल को खोलने के बाद ही हमारा निकल जाएगा तो देखिए यहां पर मैंने चारो स्कू को खोल लिया हूँ और इसको कुछ इस तरीके से निकाल लेते हैं यह देख सकते हैं यह हमारा निकल चुका है और यहां पर देखिए हमारा दो बैटरी लगा हुआ है सबसे पहले यह जो दोनो बैटरी है इनका भोल्टेज को चेक करेंगे यह बैटरी में भोल्टेज है या फिर नहीं है अगर बैटरी खराब होगा तो भी हमारा यह लाइट नहीं जल रहा होगा तो सबसे पहले बैटरी को ही चेक करना पड़ेगा ये दोनो बैटरी हमारा parallel में connection है यानि कि दोनो बैटरी का plus एक साथ में connection हुआ है और दोनो बैटरी का minus भी एक साथ में connection हुआ है आप लोग देख सकते हैं तो चलिए अभी मैंने multimeter लेके इसका voltage को check करके दिखा देता हूं देखें दोस्तों multimeter को मैंने 20 volt DC में लगा दिया हूं और यहां पर रख लेता हूं multimeter को और सबसे पहले इस बैटरी का voltage को check कर लेते हैं दोनो बैटरी का voltage एक साथ में check हो जाएगा क्योंकि दोनो बैटरी हमारा parallel में connection है तो यह देखिए बैटरी में ही हमारा voltage नहीं है इस बज़े से यह light हमारा बिल्कुल भी नहीं जल रहा है यह दोनो बैटरी हमारा खराब हो चुका है तो यहां पर आप लोग देख सकते हैं voltage 0.5251 एसे voltage दिखा रहा है अगर दोस्तों यह बैटरी अच्छा होता तो यहां पर लगबग 3.5 बोल्ट से 4 बोल्ट दिखाया होता है यह multimeter में लेकिन यहां पर हमारा 0.5 बोल्टेज दिखा रहा है जो की बहुत ही कम बोल्टेज है तो इसका मतलब यह दोनो बैटरी खराब हो चुका है और यह दोनो बैटरी को हम चेंज करेंगे तो दोस्तों सबसे पेले ही जो खराब बैटरी है इनको यहां से निकालना पड़ेगा तो निकालने के लिए यह जो वैर यहां पर soldering हो है इनको हटा लता हूँ तो देख सकते हैं कुछ इस तरीके से हमें soldering iron की माध्यम से यह वैर को हटाना है यहां पर जो black color का वैर soldering होए यह minus का है और जो red color का वैर soldering होए यह plus का है यह आपको ध्यान देना है plus में कौन सा वैर soldering होए और minus में कौन सा वैर soldering होए तो यह देख सकते हैं बैटरी को मैंने यहां से निकाल लिया हूं देखे अभी मैंने दो नया बैटरी ले रहा हूं यह दोनो बैटरी हमारा 4 gold 1 ampere का है यह Sunka company का है और यह Osring company का है यह काफी सरे अलग-अलग company का आते हैं और यह होते हैं lead acid rechargeable battery तो यह जो एक बैटरी होता है या आपको इलेक्टोनिस के दुकान पर लगबग 30 या 40 रुपे की अंदर में मिल जाएगा ये दोनों बैटरी को हम यहाँ पर लगाएंगे तो सबसे पहले दोनों बैटरी को मैंने कुछ इस तरीके से रख लेता हूँ देखे इनका जो प्लस और माइनस होता है ये इनके उपर में लिखा हुआ होता है आप लोग देख सकते हैं तो चलिए प्लस के साथ में हम क्या करेंगे ये जो हमारा रेट कलर का वायर है इनको सोल्डरिंग करेंगे और माइनस के साथ में ब्लाक कलर का वायर को सोल्डरिंग करेंगे तो देख सकते हैं यहां पर हमारा यह ब्लाक कलर का जो माइनस वाला तार है इसको भी हमने सोल्डरिंग कर दिये हैं तो चलिए अब हम सुइच को आन करके देखते हैं तो यह हमारा switch है, इसको सबसे पहले उपर की तरफ on करते हैं, यह देखे, switch को on करते हैं, इसका जो light है वो जल रहा है, और यह switch को नीचे की तरफ on करते हैं, तो यह देखे, नीचे की तरफ यहां पर यह हमारा अच्छे से नहीं जल रहा है, यहां पर switch में थोड़ा सा प्रोल खूलते हैं यहां पर switch में दो Hero लगा हुआ है कि तो यह दोनों स्वू को खोने के बाद यह switch हमारा अराम से निकल जाएगा क्या यह देख सकते हैं है और इसका जो उपर का यह प्लस्टिक है इसको निकाल डाल देते हैं और यहां पर थोड़ा सा ओयल डाल देते हैं आप चाहो तो यहां पर केरोसिन भी डाल सकते हो अभी दोस्तों ये switch हमारा मक्खन की तरह चलेगा ये देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया से यहां पर function कर रहा है ये देखे अभी कोई दिक्कत नहीं आने वाला है और इसका जो नीचे का soldering है उसको भी चेक कर लेना है अगर soldering हटा हुआ होगा तो ये switch on होगा लेकिन हमारा जो light होगा वो हमारा अच्छे से नहीं जलेगा तो चलेए अब हम इसको दोबारा fitting कर लेते हैं तो चले यहां पर हमारा सारे काम complete हो चुका है अब हम यहां पर battery को सही से लगा देते हैं तो ये देख सकते हैं हमारा battery सही से लग चुके हैं और इसको कुछ इस तरीके से यहां पर लगा देते हैं तो ये देखें ये वमारा लग चुका है और ये पीछे की सेड़ से इसका जो चारो स्कूरू है इनको टाइट कर लेते हैं तो देख सकते हैं दोस्त अभी मैंने यहां पर चारो स्कूप अच्छे से टाइट ली कस लिया हूँ और यह हमारा अच्छे से फिटिंग हो चुका है अभी हम यह स्विच कॉन करते हैं यह देखें लाइट हमारा सही से जल रहा है और यह निच्छे की तरफ सुच कॉन कर लेता हूँ तो यहां पर भी हमारा लाइट सही से जल रहा है तो इस तरीके से यह जो हमारा रिचार्ज जेवल एमोरजेंसी लाइट होते हैं इनका प्रिपैर कर सकते हो अगर उनका जो बैटरी होता है वो खराब हो जाता है तो मैं आशा करता हूँ कि यह वीडियो आपको पसंद आया होगा अगर यह वीडियो पसंद आये तो इस वीडियो को एक लाइक कर दीजे और इस प्रकार का वीडियो देखने के लिए हमारा इस चैनल को सस्क्रेवी कर लिजे